कर्याबात केंदर सरकारे बजेट मां जमु काश्मीर ना विकास माटी प्रतिबद होवानों दावो कर्यो निर्मला सितारमने बजेट मां जमु काश्मीर ने पन भीटापी हती तेमने घोशना करी हती के उजवला योजना अंतरगत जम्मु काश्मीर ना एक करोड जेतला लाभार्थियों ने जुडवा माँशे आसाथे जम्मु काश्मीर ने अंदर पणगे स्पाइपलाइन योजना शरुआत करवा माँशे जी अंगेत जमुकाश्मेर नाप्रभारी तरुन चुगे करू के बजेट थी काश्मेर भारत नो मुख्य परेटन स्थर बनी चशे नवी ओजनाओ द्वारा काश्मेर माविकास नो नवो यूग शरू थशे बाजपा के नाशनल जनरल सेक्टरी तरुन चुग जी हमारे साथ मौजूद है और देश में बजट पर चर्चा हो रही है और पहला सवाल बजट को लेकर सर करेंगे पहले ये बताईए एक तरफ बजट में कई चीजे जो है जिनमें हाइक दी गई इंक्रीज दिया गया चाहे एग्रिकलिजर सेक्टर की बात लगातार बाजपा कर रहा है या इने सेक्टर उसकी डेवलपमेंट रिवलिशनरी स्टेप्स उठाये हैं बजट में बहुत सरी चीजे हैं जो पहले नहीं थी इत्यासिक है दूसरी तरफ अगर किसानों की बात करें उनके लिए बजट में क्या रखा गया क्योंकि किसान अभी विरोध भी कर रहे है से 200 गुना जाता है चावल खरीदने के लिए 200 गुना से भी जाता है दालें खरीदने के लिए 1000 गुना पैसा हम परचेस कर रहे हैं तांकि किसान का माल MSP बेखरीदा जाए मंडियां देश के अंदर नहीं मंडिया बने परानी मंडियों के ऊपर एक लाख करोड रुपया इंफ्रसेक्षर फंड कर्च किया जा रहा है किसान के सम्मान नीदी का पैसा बढ़ाया जा रहा है तांकि उसको 2000 पर जादा से जादा किसान कवर हो सके यह एक कैसी स्कीम है है कि हम इतना अनाज उठाएंगे इतनी धालिंग इए बहुत बड़ा शडएंतर जो किसानों के के लिए विश गोलने का काम उनके मन में शंका बैदा करने का काम कुछ लोग करते रहे थे लेकिन इस बज़ट में नरींदर मोधी जी की सरकार ने बजट के प्रवधानों मे अभी मद्बे इस तरह क्यों चल रहा है इसा है कि लगातार एक दर्जन वारता हुई है और ये बजट एक सरकारी डाकुमेंट है उसमें अगर जब MSP के लिए कहा जाता है मंडी के लिए कहा जाता है तो किसानों किसान जो चाते थे वो सरकार कर रही है और मेरे को लगता है य जुमू कुश्मिर की तरफ लगातार बाजपा यहां पर विकास के दावे कर रही है और विकास को लेकर ही चाहे डीडिसी चनाओं की बात करे या पंचाय चनाओं की बात करे लोगों के बीच बाजपा के नेता गए तो इस बजट में कौन-कौन से वो माहतरपून चीज़ से रखी गई हैं जिससे कि आने वाले सालों में जिम्मू कुश्मीर के लोगों को वाकी लगेगा कि हाँ बाजपा के कारिकाल में विकास हो पाया है देखिए ठाइस हजार करोड रुपया इंडस्टियल पैकेज के लिए रखना यहां के लोगों को रोजगार मिले उसके लेके आए हैं और यहां के पूरे देश में जैसे 137 प्रतिशत बड़ोत्री अपने हैल्थ सर्विसीज में कहीं वहीं जम्मो कुशीर में हर फैमिली को हैल्थ कार्ट पूरे देश में ऐसा नहीं है जम्मो कुश्मीर को प्राक्मिक्ता पे लिए गया और मैं हरान हूं कि 10 स्लाक लोगों को गोल्डन कार्ड पहुंचा है उसमें से 10 अजार लोगों ने 40 दिन में इलाज भी करा है कार्ड भी दिया है और कार्ड का प्रेक्टिकल दिखना भी शिरुग हुआ है और मेरे को लगता है कि यह जम्मो कुश्मीर की गरीब जंता के लिए बहुत बड़ा स ravish के इंदर हमने भारत-माला योजना हो जैंडं रोड इंफ्रस्थक्षे और उसमें कट्रा से गिली तक लीज ओंन अधि टिल्ल हो उसके लावा यहां टनल्स हों चistem बनियाल से कांजे कुड़ी की टन्ल हो या बाकी टर्नल्स में पैसा हो रहा हो या रोड्स के इंप्रस्रेक्टर की बात हो चाहे बारा मुला से जो नई रोड की बात चल रही है उसके लिए पैसा हो एक बहुत अच्छी जोजना परधानमंत्री नरेंदर मोदीजी ने green signal दिया है और पहली बार 3300 क्रोड रुपया केंद्री बजट से जम्मु कुश्मीर के बजट को दिया जा रहा है परधानमंत्री अवाज जोजना के माद्यम से 3.78 करोड बेनिफिश्री इसको फैदा दिया जा रहा है जम्मु कुश्मीर में गैस पाइप लाइन एक बहुत बड़ा इतिहासक प्रजेक्ट है जिसके माद्यम से आप याद करिए कांग्रस का दोर जब लाइने लगती थी गैस के लिए अब घर-घर पाइप से गैस पु जरू की है जम्मु कुश्मीर में दूर दूर तक लोग रहते हैं शैद उनके पास अपने छोटे से घर पर पुंचाने के लिए पाइप लाइन भी नहीं हो अब परदान मंत्री की योजना के तहत उनके घर तक के नल की पाइप उनके घर के अंदर नल पुंचाने का हुए परदान मंत्री नरिंदर मोदी जी लगातार का में तरुम जी देखें जम्मु कुश्मीर में लोगों की लगातार यही नाराजगी रही है कि सरकार तो योजना यह बनाती हैं केंदर से स्की में आती हैं फंड्स आती हैं लेकिन जो डेड लाइन होता है किसी भी प्र लोगों को यह उजना है लिए इसके लिए समय अबदी तैय की गई है और मेरे को पूरा विश्वास है और आपको भी मैं विश्वास दिलाता हूँ अगला बजट का जब मेरे को यहां बेजा जाएगा तो मैं जो परजेक्ट आज बोलना हूँ उनके पूरे होने के शिला ले रही किसे रेस्टोर कर किया जाना चाहिए क्योंकि बहुत सारी सेक्टर्स प्रवायत हो रहे हैं अब जूंकि इसे रेस्टोर किया गया है जम्मु कुश्मीर में पोस्ट पेड कनेक्शन पर बाजपा लगातार यह कह रही थी कि अभी समय नहीं है तो अब कैसे आपको लग इतनाएं लगातार कम हुई और आज तो शुन्य के निजदीक पहुंचे जम्मु कुश्मीर की जनता असल में ही शांती प्रिये हैं कुछ शरार्ती लोग काम कर रहे थे हैं अज इन शर्ता शरार्तियों पर नकेल पहुंचिए हैं आज हम यहां तूरिजम की बात कर रहे हैं टर्रिजम पर बात नहीं कर रहे हैं आज बुलट पर बैलेट है वी हुआ है यह परिवर्तित होता हुआ कश्मीर है बदलता हुआ जम्मो कश्मीर आगे बढ़ता हुआ जम्मो कश्मीर है जिस जम्मो कश्मीर के लोगों का अजंडा विकास है आप सोचिए कश्मीर में 9 लाक से ज़्यादा लोग वोट करने के लिए आते हैं पहली बार लोग आगे बढ़ना चाहते हैं लोग विकास को प्रात्मिक्ता पे ला रहे हैं यह बहुत बड़ी बात है और मैं परधानमंदिर नरिंदर मोदी जी को और जम कुश्मीर की जनता क दन्यवाद करता हूँ कि आज 4G अगर रिस्टोर हुआ है तो जम कुश्मीर की जनता की बदोलत हुआ है आखरी सवाल आपने शांती की बात की बदलाव की बात की और शांती रही तबी 4G रिस्टोर हुआ तो इस शांती के पीछे की वज़ा क्या आप देख रहे हैं और इ इससे पहले यह सरकारे रही या इरिजनल पाटी रही नेता रहे वो कई न कई फिलाल अपनी गत्वीद्या नहीं कर पा रहे इसलिए शांती रही क्या शांती की वज़ा क्या देख रहा है ऐसा है कि वह तो आप बेसिक रिजन है लेकिन असल क्रेडिट यहां के नोजवानो चाहिए तो विखास और आनतकवार कठे नहीं चलोब है है लोग है आज है टूरिस्म के लिए बात कर रहे हैं पॉर्जेक्ट लगाने के बात कर रहे हैं टेर्रीज्म जा रहा है मैं इसके लिए पर्धान Democracy नरिंदर मोदी जी को ग्रह मंतरी अमित्हचा जी को हमारे LG जो बहुत मेहनत से यहां काम कर रहे हैं सिना साथ और यहां की अवाम उसको बदाई देता हूँ तो साफ तो पर इनकाम ये मानना है कि देश में किसानों को गुम्रा किया जा रहा है और बजट में तमाम चीजों को मद नज़र रखा गया है और खास तर पर गरीब अवाम के लिए ये बजट बनाया गया है और दूसरी तरफ किसानों के लिए भी इसमें कहीं जो है परसंटेज का का इंक्रीज दिया गया है बजट में वही जमू कुश्मीर के हवाले से इनका मानना है कि लोगों ने शांती बनाए रखी इस वज़से अब 4G को रेस्टोर किया गया लोग यहां पर शांती चाहते हैं अब यहां का युवा लैपटाप और कलम चाहता है तो कहीं ने जमू कुश्मीर में कुश्मीर गाटी की शुरुवात हो चुकी और बाजपा इसके लिए लगातार प्रयाद